हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z three Android mobile phone में आप जो है power button end call setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये power button end call setting enable करने के बाद किस तरीके से काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेना है और अब आपको जो है नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन मिलेगा। एक्सेसिबिलिटी पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको power button एंड कॉल का ये ऑप्शन मिलेगा। इसके सामने एक बटन दे रखा है, इसे आपको सिलेक्ट करना है तो ये सेटिंग आपकी इनेबल हो जाती है। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद जो है काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा, ठीक है, और आप उस कॉल को जो है रिसीव कर लेते हैं, ठीक है, रिसीव करने के बाद अगर आप अपनी कॉल को कट करना चाहते हैं, डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आपको जो है अपने मोबाइल का ये जो power button होता है इसको आपको सिर्फ जो है एक बार प्रेस करना है, ठीक है, तो आपकी जो कॉल जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी। आपके मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले पे जो रेड कलर का बटन होता है आपको उसे दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ जो है यहाँ से power button को एक बार दबाएंगे तो यहाँ से जो कॉल जो है आपकी इनकमिंग कॉल की वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी। आप चाहे तो रेड बटन दबा के भी आप कर सकते हैं, लेकिन ये एक जो है power button end call setting करने से आप power button का भी यूज़ कर सकते हैं कॉल को डिस्कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता देता हूँ कि कैसे आप जो है power button end call setting को आप शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं अपने Lava Z three Android mobile phone में। इसके लिए आपको करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको जो है सर्च सेटिंग ये ऑप्शन नजर आता है, सर्च सेटिंग, इसे आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है सर्च बार में टाइप करना है power button एंड कॉल, ठीक है। तो नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन शो हो जाएगा power button एंड कॉल का, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको खुद जो है डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को जो है इस तरीके से हाईलाइट करके दिखाता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।